दोस्तों, हमारा देश जड़ी बूटियों का देश है, जहाँ पर तरह तरह की जड़ी बूटियाँ पाई जाती हैं। तो आज मैं आपके साथ एक ऐसे वनस्पति पौधे के बारे में जानकारी शेयर कर रही हूँ दोस्तों, जिसकी पत्तियाँ, जिसके बीज, जिसकी जड़, सारी चीज़ें बहुत ही उपयोगी है। तो ये पत्ते हैं दोस्तों कैस्टर प्लांट के, जिसे कि अरंडी का पौधा भी कहा जाता है। कई लोग इसे अंडी का पौधा कहते हैं। आपके क्षेत्र में कैस्टर प्लांट को किस नाम से पुकारा जाता है, कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। तो यहाँ पर मैंने इसकी कुछ ताज़ी ताज़ी पत्तियाँ ली हैं और साथ ही साथ आप इसके बीज भी देख रहे हैं। इस तरह से इसके बीज होते हैं, ये देखिए छोटे छोटे बीज लगे हैं। इन्हीं बीजों को सुखाकर इनसे तेल निकाला जाता है और जिसे हम कहते हैं कैस्टर ऑयल। किसी भी आयुर्वेदिक स्टोर में आपको कैस्टर ऑयल मिल जाएगा। और ये जो पत्ते हैं दोस्तों, आज इनके बहुत से प्रयोग बताऊंगी, किस बीमारी में किस तरह से आपको इसका इस्तेमाल करना है। इसके जो पत्ते होते हैं ना दोस्तों, पेट से जुड़ी हुई सारी बीमारियों को दूर करते हैं। आप ये कह सकते हैं पेट के सारे रोग मोम की तरह पिघल कर निकल जाएंगे आपके शरीर से, इतना ज़्यादा फ़ायदेमंद है। और ये कहीं भी उग जाता है, सड़कों के किनारे आसपास, हो सकता है आपके घर के पास भी लगा हो। मेरे भी घर के पास कैस्टर प्लांट लगा है, वहीं से तोड़कर लेकर आई हूँ। वैसे आपको जानकारी के लिए बता दूँ, इसकी खेती की जाती है दोस्तों और इसके तेल को विदेशों में भी सप्लाई किया जाता है। कई आयुर्वेदिक दवाई को बनाने में इसकी पत्तियों का, इसके बीजों का, इसके फलों का प्रयोग और इस पौधे की जड़ों का प्रयोग किया जाता है। चाहे त्वचा का रोग हो, चाहे हमारे सौंदर्य की बात करें, बाल झड़ने से परेशान हैं, कैस्टर ऑयल लगाना स्टार्ट करें। त्वचा का कोई रोग है, दांत खाज खुजली है, तो कैस्टर ऑयल से आप अगर मसाज करेंगे ना दोस्तों, आपका चर्म रोग, एक्जिमा, सोराइसिस बिल्कुल ठीक हो जाएगा। बालों का झड़ना रोकता है ये तेल और एक्जिमा, ये तरह के जो स्किन डिसीज़ होती हैं दोस्तों, इसमें इसका ऑयल, इसके पत्तों का रस आप या पत्तों का पेस्ट लगा लें, बहुत फ़ायदेमंद है। तो इस तरह के अभी बीज इसके हरे हरे हैं, कुछ दिनों बाद जब ये बीज सूख जाते हैं ना दोस्तों, तो भूरे रंग के हो जाते हैं और इसमें से काले रंग के बीज निकलते हैं। इन्हीं बीजों से कैस्टर ऑयल निकाला जाता है। ताज़े ताज़े कोमल कोमल पत्ते लें, इनमें पोषक तत्वों की मात्रा ज़्यादा होती है। बच्चों को यदि पेट दर्द है, किडनी में इन्फेक्शन है, लीवर में सूजन है या खांसी कफ की बहुत ज़्यादा परेशानी है या फिर जॉन्डिस की परेशानी है, इसके पत्तों को क्रश करके धोने से आ, काम में लेने से पहले आप इसे वॉश ज़रूर करें, दो बार पानी से धो लें। बहुत ज़्यादा इसमें डस्ट लग जाती है क्योंकि सड़कों के किनारे उगा रहता है। इसके पत्तों को कुचल कर उसका रस लेने से पेट के कीड़े भी खत्म हो जाते हैं। अगर बच्चों के पेट में कीड़े हैं तो इसके पत्तों का रस केवल पाँच एम एल देना है। हम बड़े टेन एम एल भी ले सकते हैं, चाहे पेट का दर्द हो, चाहे किसी तरह का किडनी का इन्फेक्शन हो, लीवर की सूजन हो, बहुत फ़ायदेमंद है दोस्तों। जॉन्डिस में इसका रस देने में बोला जाता है दोस्तों। कई लोग इसका रस अगर नहीं लेना चाहते हैं आप 10 एम एल, तो आप चाहें तो इसके पत्तों को पानी में उबाल कर इसका काढ़ा बनाकर भी आप इस्तेमाल कर सकते हैं। पेट से जुड़ी हुई सारी बीमारियों को दूर करता है अंडी का ये पत्ता।
दोस्तों, बच्चों को भी कई बार पेट में कीड़े होते हैं, दर्द होता है तो इसके पत्तों को गर्म कर कर गाँव में लोग इसके पत्तों को हल्का गर्म करके जितना सहन हो सके पेट में लगा देते हैं। और पत्तों में चाहे तो थोड़ा सा सरसों का तेल मिलाकर गरम गरम लगाने से पेट का दर्द ठीक हो जाता है। हड्डियों में दर्द है, जोड़ों में सूजन है, मांसपेशियों में बहुत ज़्यादा खिंचाव हो रहा है, सूजन आ गई है, नसों में कमजोरी है, उस जगह पर भी इसके पत्तों को थोड़ा सा गर्म कर लें, सरसों का तेल या घी मिला लें, जो आपको पसंद है। गाय का घी लिया मैंने, नहीं है आप सरसों का तेल मिलाएँ, सबसे बेस्ट है। और बस इस पत्तों को हल्का सा तवे के ऊपर रखें और गर्म कर लें, और इतना गर्म जितना आप लोग सहन करें, आप अपने जोड़ों में लगा लें अरंडी के पत्तों को, आपके जोड़ों के दर्द को खींच लेगा ये पत्ता। होम रेमेडीज 100% सेफ होती हैं दोस्तों, असर करने में थोड़ा टाइम ज़रूर लग जाता है, परंतु किसी तरह का कोई डर नहीं रहता है। इसे तो इस तेल को तो खाया जाता है दोस्तों। हमारे यहाँ तो गेहूँ स्टोर करते हैं ना, तो कैस्टर ऑयल गेहूँ में अच्छी तरह से मिलाया जाता है, मतलब थोड़ा सा मिलाते हैं और उसके बाद गेहूँ को हम लोग साल भर स्टोर करते हैं, कभी गेहूँ में कीड़े नहीं लगते। तो खाने में इस्तेमाल किया जाता है तो लगाने में तो कोई डर की बात ही नहीं है। देखिए इस तरह से मैंने पत्तों को अरेंज कर दिया। तवे को अब रखते हैं हम गैस के ऊपर गर्म होने के लिए और पत्तों को दोनों तरफ से सेक लेना है। और इसको आप अपने जहाँ भी आपको हड्डियों में मान लीजिए कहीं सूजन आ गई है, आपको पैर में कहीं मोच आ गई है, आप वहाँ पर इन पत्तों को गरम-गरम लगा लें। सरसों के तेल के साथ आप चाहें तो थोड़ी सी हल्दी भी डाल सकते हैं। हल्दी भी नेचुरल पेन किलर होती है, दर्द को तेज़ी से खींचती है। और बस इन पत्तों को बांध लें, उस जगह पर रखें, कोई पुराना कपड़ा लपेट लें। आपका पुराने से पुराना गठिया अर्थराइटिस में बहुत फ़ायदेमंद है। जब पीरियड्स के समय भी यदि पेट में बहुत ज़्यादा दर्द होता है तब भी आप इन पत्तों को बांध सकते हैं। बच्चों के पेट में दर्द है तब भी आप इसे बांधें, बहुत फ़ायदेमंद है दोस्तों। कहीं सूजन आ गई है वहाँ पर, कहीं शरीर में घाव हो गया है, घाव लंबे समय से नहीं भर रहा है, तो इसकी पत्तियों को कुचल कर उसकी लुगदी या उसका पेस्ट आप घाव पर लगा लें, पुराने से पुराना घाव भी आपका ठीक हो जाएगा। और पुराने से पुराना आपको घुटने का दर्द है, आपको चाहे कमर में दर्द है, चाहे मान लीजिए कभी आपको हाथ में दर्द है, कई बार हमारी कोहनी में दर्द होता है, शरीर में कहीं गठान हो गई है, वहाँ पर भी आप इस पत्तों को बांध सकते हैं। इसके पत्तों को कुचल कर भी ले सकते हैं आप, उसकी पेस्ट भी बांध सकते हैं थोड़ा गर्म करके, आपका पूरा दर्द खींच लेगा दोस्तों। इतना फ़ायदेमंद होता है, तभी तो आयुर्वेद में इस पौधे का इतना ज़्यादा महत्व है। ये देखिए मैंने इस तरह से अपने हाथों में लगाकर बताया। कई बार हमारे हाथों की कलाई लचक सी जाती है, भारी चीज़ उठा लेते हैं, बहुत ज़्यादा दर्द होता है, तो गरम-गरम ये पत्ते हैं जो मैं तवे पे अभी सेकी हूँ। कपड़ा ले, कोई पुराना कपड़ा ले ताकि कपड़ा ख़राब होगा हमारा, तेल लगेगा, पत्ते का रस भी लग सकता है। तो मैंने भी यहाँ पुराने कपड़े का ही इस्तेमाल किया। अच्छी तरह से लपेट लें और कम से कम एक घंटा ज़रूर रखें, आपको बहुत ज़्यादा आराम मिलेगा दोस्तों। इतना ज़्यादा ये फ़ायदेमंद है, एक औषधि है दोस्तों, इसीलिए तो इसे आयुर्वेद में बहुत सी दवाई को बनाने में इसके पत्ते, फल, फूल और बीजों का इस्तेमाल किया जाता है। औषधि गुणों से भरपूर है ये पौधा, कई बीमारियों से हमें बचाता है। तो आपके क्षेत्र में इसे क्या कहते हैं कमेंट जरूर करें। इसके पत्तों का ये देखिए मैंने अब ऐसे पेस्ट बना लिया, इसमें थोड़ा सरसों तेल मान लीजिए आपको कमर में दर्द है, गर्दन में कहीं दर्द है, इसके पेस्ट को थोड़ी देर लगा लें आप। घुटने में दर्द है तो इस पेस्ट को, पत्तियों को जो कुचला है हमने वो लगा सकते हैं। आप तवे पे नहीं सेकना चाह रहे हैं तो इस तरह से पत्तियों को क्रश करके लगाएं, मोटा मोटा कुचल कर कपड़े पे रखें दर्द की जगह पर और बांध लें। तुरंत ही ये पत्तियां दर्द को खींच लेंगी दोस्तों, इतना ज़्यादा ये फ़ायदेमंद होता है। अरंडी का जो ये रहता है दोस्तों, कब्ज़ को दूर करता है इसका रस। इसकी पत्तियों को कुचल कर आधा चम्मच रस ले लेंगे ना तो कॉन्स्टिपेशन दूर होगा। कई बार बहुत लंबे समय से कॉन्स्टिपेशन रहने से हमें धीरे धीरे बवासीर की परेशानी हो जाती है, पाइल्स की तकलीफ हो जाती है। तो बवासीर और कब्ज़ में भी इसकी पत्तों का रस बहुत फ़ायदेमंद है। किसी भी तरह का फंगल इन्फेक्शन है उसे दूर करने में भी इसके पत्तों का रस बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद है। इसीलिए तो इतनी सारी औषधि को बनाने में इसके बीजों फलों का प्रयोग किया जाता है दोस्तों, इतना ये फ़ायदेमंद होता है। कोमल और ताज़े पत्ते लें जो ज़्यादा फ़ायदेमंद होते हैं। और इसके अलावा बीजों से तेल निकाला जाता है। बीजों को आप चाहें तो थोड़ा कुचल कर तेल में डालकर पका लें, सरसों तेल में इसके बीजों को, तो सरसों तेल में इसका अर्क आ जाएगा। उस तेल से भी आप मालिश करेंगे, जोड़ों के दर्द से राहत मिलेगी। तो ये बहुत फ़ायदेमंद है। इसकी पत्तियों का रस थोड़ा सा बालों पर लगा लेना तो गंजेपन की समस्या दूर होगी, नए बाल आएंगे, बालों का झड़ना भी बंद होगा। एक औषधि है दोस्तों, चाहे गठिया की बीमारी हो, चाहे ये हमारी किसी तरह की सूजन हो, उसके लिए बहुत फ़ायदेमंद है। बहुत से लोग जो गर्म पानी लेते हैं उसमें इसकी चार से पाँच बूंदें कैस्टर ऑयल की चार पाँच बूंदें गर्म पानी में लेंगे सुबह उठकर, कब्ज़ की शिकायत दूर हो जाएगी। बवासीर में बहुत फ़ायदेमंद है दोस्तों। ये देखिए बस तीन से चार बूंद। इस ऑयल को किसी भी मेडिकल स्टोर से खरीदें, आयुर्वेदिक स्टोर से खरीदें। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करें, Shikha's Kitchen चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और इसका प्रयोग जरूर करें।